हेलो दोसों, great smashes में आपका स्वागत है, next example is constructor DFA which accept a language of all strings not starting with A or not ending with B last video में हमने discuss किया कि containing A या फिर at least A, starting with A, ending with A, starting with A and ending with B इस तरीके के questions जो है वो हमने discuss किये लेकिन इस वीडियो में जो है वो not जो है मतलब not starting with A, not ending with B, मतलब सबसे पहले अगर हम इसके language लिखें तो language में हमारे पास कौन कौन सी आएंगी, not starting with A or not ending with B तो देखो अगर मैं बात करूं lambda की, या अगर आगर आप बात करूं epsilon, मतलब null तो देखो lambda या null जो है वो भी आपका इसके अंदर accept होगा क्योंकि ना तो ये A से start हो रहा, ना ये B से end हो रहा इसके लावा गर हम बात करें, let's suppose only A या only B अगर मैं बात करूं B A, मतलब आपके पास जो है वो multiple strings यहाँ पे बन रही है लेकिन मैं आपको बता दू कि जब भी question आपको not वाला आए, मतलब not starting with this या not ending with this, तो आप इसको करने का तरीका जो है वो क्या करो, इसको compliment तरीके से करो compliment मतलब आप इसका जो है वो compliment निकालो, या simple way से अगर मैं बात करूं तो आप यहाँ पे use करो d morgan theorem, d morgan theorem क्या कहती है, d morgan theorem है a union b का अगर मैं compliment लेता हूँ, तो वो क्या बनेगा, a compliment intersection, union का compliment intersection intersection का compliment क्या होता है, union, तो a compliment intersection b compliment तो इस तरीके से जो है वो हम d morgan को यहाँ पे use करेंगे, हमारे पास जो है वो है not starting with a a, अगर मैं not starting with a को a माल लूँ capital, not starting with a को let's suppose it is a statement not ending with b, not ending with b को let's suppose इस पूरी statement को मैं capital b माल लूँ तो यह बन गया मेरा b, not starting with a का मतलब है a, not ending with b का मतलब है b और बीच में क्या है और, और को हम क्या लिग लेते है, union, that's it तो यहाँ पे अगर मैं इसका compliment लेता हूँ, तो इसका compliment किसके पराबर आएगा a compliment, intersection, b compliment a compliment का मतलब क्या है, a का मतलब है not starting with a तो इसका compliment क्या हो जाएगा, starting with a इसका compliment क्या बन गया, starting with a union का compliment क्या बन गया, intersection, union का मतलब क्या है, और तो intersection का मतलब क्या आता है end next step B B का मतलब है B statement हमने लिया था इसको not ending with B तो B का compliment अगर मैं लेता हूँ तो B का compliment क्या बन गया not यहां से हट गया यानि यह आप कह सकते हो ending with B तो देखो पूरी statement हमारे पास क्या बन गई starting with A and ending with B जो हमने last video में डिस्स किया था कि कैसे हम DFA design करते है जो सारे strings को जो है accept कर रहा है जिसमें starting with A होना चाहिए और ending with B होना चाहिए तो हमने last video में design किया था तो मैं direct यहां पर बना रहा हूँ Q node मेरे पास starting state है A पे हम Q1 पे गए और B पे हम Q2 पे गए और Q2 क्या थे मेरी final state थी आपने अगर इस video को नहीं चेक किये तो एक पर जुरू चेक कर ले description box में इसका link दिया हुआ है starting with A and ending with B को हम कैसे design करेंगे मैं यहां पर direct इसको use कर रहा हूँ A जो है यहां पर मेरे पास इसका loop बन रहा है B का यहां पर मेरे पास loop बन रहा है और A के लिए यह वापिस आ रहा है और यहां पर B के लिए हमने क्या किया इसको trap में डाल दिया तो यह मेरे पास जो है वो DFA जो है वो starting with A and ending with B का बन जाएगा तो देखो A के लिए हो गया B के लिए हो गया तो यहां पर हमने करना क्या है इसका compliment ले लो क्योंकि अगर आप इसका compliment लोगे तो यह आएगा और अगर इसका compliment लोगे तो यह आएगा तो obviously यह दोनों आपस में vice versa है तो इसको अगर आप compliment लेना चाहो तो DFA का compliment हम कैसे लेते हैं DFA का compliment लेना बिल्कुल simple सा तरीका है जो final states है जितनी भी final states है उसको आप non-final बना दो और जितनी भी non-final states है उनको आप क्या बना दो? final states तो देखो यहाँ पे non-final कोन सी है? Q note तो Q note को आप बना दो final Q1 यहाँ पे non-final है तो आप इसको बना दो final state थी तो इसको मैं बना देता हूँ यहाँ पे non-final तो यह बन गया मेरा non-final state that is Q2 और यह मेरी trap state थी Q3 और यह भी क्या थी non-final ही थी तो अब इसको भी बना दो क्या final state तो देखो note starting with A और note ending with B में कितनी final state बन गी? 1, 2 and 3 और यह point आप note के ले जितने भी question जिसमें हम compliment लेते हैं compliment लेते time जो है वो हमारी जो number of final states है वो ज़्यादा बढ़ जाती है as compared to the normal case क्योंकि normal case में जैसे हमने पहले distance किये हुए हैं उनमें हमारे पास final state 1 बन रही थी तो अब यह बन गी not starting with A और not ending with B का DFA तो देखो, akela epsilon आता है तो क्या accept होगा? Yes, क्योंकि यह मेरी starting state है तो starting में ना अगर आप A दो, B दो कुछ भी ना दो, epsilon भी यह क्या कर रहा है accept कर रहा है क्या akela A accept होगा? Yes, akela A accept होगा, क्यों हो रहा है akela A not starting with A और not ending with B तो यह starting with A तो है लेकिन बीच में और है, not ending with B, true है यह, yes, यह true है, not ending with B, तो देखो आपको simple यहाँ पर, true or false, कांसर क्या बनेगा, obviously true, मलब आपको simple सा तरीका चेक करना है, कि अगर अकेला A लेते हो, तो not starting with A, यह तो false हो रहा है, लेकिन यह तो true है, not ending with B, तो obviously not ending with B, अगर मैं अकेला B लेता ह यह भी accept होगा, होना चाहिए, yes, obviously होना चाहिए, क्यों, not starting with A, देखो B जो है, वो not starting with A तो है, और बीच में और है, तो our next part अब चेकी ना करो, क्योंकि एक पर्टी पर अगर true हो गया, तो यह जो है, वो string, accept हो जाएगी, then अगर मैं बात करूं, A, B, not starting with A, और not ending with B, तो है, तो देखो, A, B यहाँ पर accept नहीं होगी, तो यहनी मेरा DFA properly work कर रहा है, इसके लाव आप कोई मर्जी लेते जाओ, B, A अगर आप लेते हो, तो देखो, यह भी accept हो रही है, not starting with A, not ending with B है, तो yes, सारी strings जो है, वो accept करेगा, accept starting with A and ending with B, तो जितने भी कोछे जिसमें not वाला case आए, आप उसको पहले positive वाला case बना लो, और फिर compliment ले लो, compliment का method जो है, वो बिलकुल simple है, final को non-final, non-final को final, thank you.